स्टूडेंट्स, शंक्वाकार प्रक्षेप में आगे बढ़ते हुए आज हम बात करेंगे दो मानक अक्षांश वाले शंक्वाकार प्रक्षेप की। इससे पहले आ, मैं आपको बता दूँ कि कमेंट बॉक्स में अपना नाम और सेक्शन अटेंडेंस के लिए लिख दीजिएगा। पिछले वीडियो में हमने बात की थी एक मानक अक्षांश वाले शंकु प्रक्षेप की। उसका थोड़ा सा रिवीजन, क्विक रिवीजन मैं आशा करती हूँ उससे आपने बना भी लिया होगा। क्विक रिवीजन लेते हैं। उसमें आ, हम ये मानते हैं कि ग्लोब पर किसी एक अक्षांश पर जो शंकु है वो स्पर्श कर रहा है, इसीलिए उसका नाम दिया था एक मानक अक्षांश वाला शंकु प्रक्षेप। यहाँ जैसा कि नाम से स्पष्ट है, दो मानक अक्षांश वाला शंकु प्रक्षेप, अर्थात शंकु दो अक्षांशों को स्पर्श कर रहा है। उस प्रक्षेप में एक मानक अक्षांश पर मापनी विशुद्ध रहती है, शेष पर डिस्टॉर्ट हो जाती है, विकृत हो जाती है, अशुद्धियाँ बढ़ती जाती हैं। उसकी तुलना में शुद्धियाँ बढ़ाने के लिए, शुद्धि का स्तर बढ़ाने के लिए इस प्रक्षेप का इस्तेमाल किया गया, जिसमें दोनों मानक अक्षांशों पर मापनी विशुद्ध रहती है और शेष स्थानों पर डिस्टॉर्शन, विकृति बढ़ जाती है। देखिए, ये एक प्रामाणिक अक्षांश शंक्वाकार का ही संशोधित रूप है। इसमें शंकु को एक पारदर्शक ग्लोब के भीतर प्रवेश हुआ कल्पित किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि ग्लोब के अंदर शंकु प्रक्षेप प्रक्षिप्त हो चुका है, अंदर प्रवेश कर चुका है और इस प्रक्षेप में कागज ग्लोब के दो स्थानों पर स्पर्श करता हुआ कल्पित किया जाता है। कल्पना है, परिकल्पना पर आधारित है। ये दोनों स्थान प्रामाणिक अक्षांश माने जाते हैं। वास्तव में एक समतल कागज ग्लोब को एक ही स्थान पर स्पर्श करता है। दो स्थान पर पहले जो हमने माना था वो तो स्पर्श नेचुरली एक पॉइंट पर स्पर्श करेगा, पर दो अक्षांशों को स्पर्श करेगा ये संभव नहीं है, इसीलिए एक परिकल्पना मात्र है। साधारण शंक्वाकार प्रक्षेप में एक प्रामाणिक अक्षांश होता है जिसमें उत्तर दक्षिण की दूरियाँ शुद्ध रूप से प्रदर्शित नहीं की जाती हैं। इस प्रक्षेप में प्रामाणिक अक्षांश एक के स्थान पर दो होती है, जिससे उत्तर दक्षिण की दूरियाँ अधिक शुद्ध रूप में प्रदर्शित की जा सकती हैं। इन दोनों प्रामाणिक अक्षांशों के सहारे क्षेत्रफल शुद्ध होता है, अतः प्रामाणिक अक्षांशों के चुनाव में बहुत सावधानी बरतने की आवश्यकता है। इस प्रक्षेप में एक के स्थान पर दो प्रामाणिक अक्षांशों के सहारे मापक शुद्ध होता है। इसी कारण इनके मध्य में फैले मानचित्रों में अशुद्धता के स्तर पहले की तुलना में कम माना जाता है। यदि दोनों प्रामाणिक अक्षांश दूर हुए तो इनके मध्यवर्ती भाग विकृत हो जाएँगे। अतः स्टीयर्स के अनुसार यूरोप महाद्वीप का मानचित्र बनाने के लिए 35 और 70 अक्षांशों की अपेक्षा 40 और 60 अक्षांशों को प्रामाणिक अक्षांश मानना, ताकि उनका डिफरेंस कम हो और विकृति न आ पाए। इसी प्रकार पूर्व पश्चिम दिशा में फैले मध्य अक्षांशी देशों को उनके विस्तार के अनुसार इनका स्थानों का प्रामाणिक अक्षांशों का चयन करना आवश्यक माना जाता है। तो यहाँ पर प्रश्न है, ये प्रश्न जो कि हमने पिछली बार जो आरएफ ली थी उसी पर लिया गया है। प्रश्न एक अनुपात 12.50 मिलियन मापनी पर बने एक स्थान के लिए दो मानक अक्षांश वाले शंक्वाकार प्रक्षेप की रचना कीजिए, जिसमें मानक अक्षांश 30 डिग्री और 60 डिग्री उत्तर हो और प्रक्षेपांतर 10 डिग्री हो। इसमें स्थान का विस्तार जो प्रदर्शित किया गया है वो इक्वेटर से 10 डिग्री, ज़ीरो डिग्री से 80 डिग्री उत्तर और 70 डिग्री पूर्व से 70 डिग्री पश्चिम का विस्तार प्रदर्शित किया जा सके। अब एक बात विशेष रूप से जो हमने पहले किया था वही काम हमें यहाँ पर करना है। फर्स्ट स्टेप में हम पृथ्वी के रचना विधि के अनुसार पृथ्वी के लघुकृत गोले का अर्धव्यास बराबर पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास बटा निरूपक भिन्न का हर, यानी कि 635 मिलियन बटा 12.5 मिलियन बराबर 5.08 सेंटीमीटर। यानी इसी आधार पर हमें यहाँ 5.8 सेंटीमीटर का एक चतुर्थांश, वृत्त का जो चौथाई हिस्सा होता है उसे चतुर्थांश कहते हैं। तो यहाँ एक सीधी रेखा आप पहले स्केल की सहायता से 5.08 की खींचिए, जिन्हें अ और ब नाम दीजिए। फिर प्रकार की सहायता से अ बिंदु पर प्रकार की नोक रख करके ब तक प्रकार को खींचिए और एक चतुर्थांश स बिंदु तक, जो कि अ पर 90 डिग्री, यहाँ पर 90 डिग्री कोण बना लीजिए अ पर, जिससे ये बिल्कुल सीधा बनेगा। 90 डिग्री का कोण बनाइए और अ से अ स ब एक चतुर्थांश बना लीजिए। पहला काम। इसके बाद चूंकि अंतराल हमें 10 डिग्री दिया है, इसीलिए चांदा रखिए और चांदे की सहायता से 10 डिग्री का यहाँ पर एक ब और क ड्रॉ कर लीजिए। आगे अब हम अगला जो स्टेप करेंगे वो स्टेप है कि हमें पता है कि यहाँ पर जो मानक अक्षांश है हमारे वो 30 डिग्री और 60 डिग्री है। चांदा रखे रहने दीजिए और चांदे की सहायता से 10 के बाद 30 डिग्री और 60 डिग्री दोनों एंगल कोण बना लीजिए। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये हैं आपके क्रमशः ख और ग, ये दोनों कोण आप बना लीजिए।
अब नेक्स्ट स्टेप, इनको आप स्केल की सहायता से अ से क, अ से ख, अ से ग तक मिला भी दीजिए। अब हम आगे अ, ब से क तक यानी 10 डिग्री का अंतराल प्रकार में भरेंगे और अ बिंदु पर रखकर उसे एक छोटा यहाँ पर चतुर्थांश, यहाँ पर आप ये देख रहे हैं, ये एक जो चतुर्थांश है वो हम बनाएँगे। इस चतुर्थांश से अब हम ख की जो रेखा इसे इंटरसेक्ट कर रही है वहाँ से एक सीधी रेखा स्केल की सहायता से च तक खींचेंगे, जो कि 30 डिग्री मानक अक्षांश पर और 60 डिग्री मानक अक्षांश पर जो इंटरसेक्ट कर रही है वहाँ र तक, जो यहाँ पर आप देख रहे हैं, एक छोटी रेखा बनाएँगे। अब यहाँ पर एक देखिए, पिछले अक्षांश, पिछले जो वन स्टैंडर्ड parallel था उसमें हमने एक सीधी रेखा आगे तक बढ़ाई थी, स को आगे तक बढ़ाया था और फिर एक रेखा खींची थी जिससे कि हम उसको अलग से ड्रॉ किया था। लेकिन यहाँ ये दो, एक ही रेखा दोनों अक्षांशों को स्पर्श करे संभव ही नहीं है, इसीलिए एक अलग से रेखा हम यहाँ पर, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, इसको एक अलग से, ये दो नंबर का था, ये तीन नंबर का मान लीजिए आप, एक अलग से रेखा बनाएँगे हम, एक अलग से स्ट्रेट रेखा जिनके बीच अंतराल जो क, ये वाला क ख, जो ख है हमारा वहाँ तक का, और ख पर आप क्रमशः क से ख तक का डिफरेंस भरेंगे, जिनमें कि 30 डिग्री और 60 डिग्री के बीच में जो अंतराल है उसको लेकर के हम यहाँ क पर और ख तक का डिफरेंस भर के इन पे क्रमशः हम यहाँ पर जो हमने रेखा खींची है च और र तक, इन्हें क्रमशः बनाएँगे और फिर सीधी रेखा से इनको जोड़ देंगे। ऐसी रेखा खींचेंगे जो इनको जोड़ते हुए आपस में मिले। इससे हमें क्रमशः इन मानक अक्षांशों पर देशांतरीय दूरियाँ मिलेंगी। अब हम मेन प्रक्षेप बनाते हैं चौथे नंबर में। इसमें सबसे पहले हम सीधी रेखा खींचेंगे। सीधी रेखा जो कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन जो खींची है हमने, इस स्ट्रेट लाइन में अब हम क्रमशः नीचे से 10 डिग्री, हमें क्या अंतराल बनाना है 10 डिग्री का, तो यहाँ क्रमशः हम 10 डिग्री से यानी 0 डिग्री से बिल्कुल अंत से शुरू करते हुए इसको प्रकार में भर के 10-10 डिग्री के अंतराल पर मार्केशन करेंगे। 10, 20 यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, डिमार्केट कर लीजिए इनको सबको। 80 डिग्री चूँकि हमारा विस्तार है इसलिए हम 80 डिग्री तक इनको डिमार्केट करेंगे। अब हमें जो ये तो इनका डिफरेंस हुआ, अब हमें देखना है कि 30 डिग्री पर देशांतरीय दूरी के लिए अब हम क और क डैश जो हमें यहाँ पर इस वाले जो चित्र है उसमें दिखी है, उसमें हम यहाँ पर ये जो 30 डिग्री को रिप्रेजेंट कर रहा है, इसको प्रकार में भरेंगे और क्रमशः यहाँ पर देख पा रहे हैं आप, क से आगे बढ़ते हुए प्रकार की सहायता से आगे डिमार्केट कर लेंगे। इसी तरह से हम इसके लिए सबसे, इसके एक काम और हमें करना है इस बीच में हमने, जो लास्ट पॉइंट था हमारा, वहाँ से हम, चूँकि ये इसका उच्चस्थ भाग जो है यहाँ से शुरू करके हम यहाँ प्रकार की नोक रख करके हम इसे 30 डिग्री तक खींच करके क्रमशः जितने हमने डिमार्केट किए हैं वहाँ तक के हम कर्व्स बना लेंगे, यानी कि वक्र बना लेंगे और इनके ऊपर फिर हम डिमार्केट करेंगे देशांतरीय दूरियाँ। इसी तरह ख की जो दूरी हमने ली थी, ये 60 डिग्री के जो अक्षांश वृत्त है उसके ऊपर प्रकार में भर के इन्हें हम डिमार्केट करेंगे। इन्हें डिमार्केट करने के बाद हम 80 डिग्री पर इस तरह से जो उत्तरी गोलार्ध को रिप्रेजेंट कर रहा है, उत्तरी ध्रुव को रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ से हम स्केल की सहायता से इन्हें इस प्रकार मिलाएँगे कि क्रमशः 60 डिग्री और 30 डिग्री की जो देशांतरीय दूरियाँ हैं वो आपस में जुड़ते हुए सीधी लाइन खिंच जाए। और चूँकि हमें उत्तरी ध्रुव नहीं रिप्रेजेंट करना, इसीलिए हम इसे उत्तरी ध्रुव को ना लेकर के शंकु का शीर्ष लिया गया है। तो शंकु का शीर्ष यहाँ पर ये है, शंकु का शीर्ष यहीं से लेकर के हम इसे क तक और ख तक डिमार्केट करेंगे और उसके बाद 10-10 डिग्री के अंतराल पर अन्य अक्षांश बनाएँगे। इस तरह से क्रमशः हम सारी देशांतर रेखाएँ बना लेंगे। लेकिन चूँकि हमें जो बिंदु दिखाना है वो हमें आ, मात्र 80 डिग्री तक रिप्रेजेंट करना है विस्तार को, इसीलिए जो शेष भाग है जो शंकु के शीर्ष तक जोड़ रहा है उसे आप इरेजर की सहायता से रब कर दीजिए। क्रमशः हर एक अक्षांश पर उनकी, उनका 10 डिग्री 20 डिग्री इन्हें लिख दीजिए। जो मानक अक्षांश है 30 डिग्री और 60 डिग्री उन पे आप स्टैंडर्ड parallel या मानक अक्षांश लिख दीजिए। और देशांतरों पर भी क्रमशः हर एक पर 10, 20, 30 ईस्ट, ईस्ट की तरफ, अपने सीधे हाथ की तरफ और उल्टे हाथ की तरफ वेस्ट, पश्चिम लिख दीजिए। इस तरह से ये पूरा नीचे आप आरएफ लिखेंगे इसका और ऊपर आप इसका टाइटल डाल दीजिए, दो मानक अक्षांश वाला शंकु प्रक्षेप। इसे आप अपनी शीट पर बना लीजिए। राइटिंग पेपर पर हमें ये जो मैटर सॉल्व करना है, जो पृथ्वी के लघुकृत गोले का अर्धव्यास निकालना है, वो हम राइटिंग पेपर पर निकालेंगे। प्रश्न भी वहीं पर लिखेंगे, रचना विधि उसकी कैरेक्टरिस्टिक हम वहीं पर लिखेंगे। यहाँ ये विशेष बात ध्यान रखिए कि मापनी 30 और 60 दोनों मानक अक्षांश पर शुद्ध है, शेष अक्षांशों पर विकृति का स्तर क्रमशः बढ़ता चला जाएगा। ये इसकी विशेषता है। इसको अब अपने आप फाइल में ड्रॉ कर लीजिए। Thank you and take care.